Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा काल भैरव जयंती के बारे में। हिंदू पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष मास में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि यानी अंग्रेजी कैलेंडर के मुताबिक काल भैरव जयंती 29 नवंबर 2018 या फिर कुछ जगहों में भारत में 30 नवंबर 2018 को मनाई जाएगी। काल भैरव पूजन में काल भैरव कवच का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। मान्यता है कि यदि कोई व्यक्ति काल भैरव जयंती के दिन काल भैरव की पूजा पाठ करता है और काल भैरव का कवच पढ़ता है तो उसको मनचाही सिद्धियां प्राप्त होती हैं। काल भैरव एक ऐसे भैरव हैं जो कि बुद्धि, तेज, यश, धन तथा मुक्ति प्रदान करने वाले भगवान माने गए हैं। भैरव को शिवजी का अंश अवतार माना गया है। भैरव जी का रंग श्याम है। उनकी चार भुजाएं हैं जिनमें वे त्रिशूल, खड़क, खप्पर तथा नरमुंड धारण करते हैं। उनका वाहन श्वान यानी कुत्ता है। भैरव शमशानवासी हैं तथा ये भूत प्रेत योगिनियों के स्वामी हैं। भक्तों पर कृपावान और दुष्टों का संहार करने में सदैव तत्पर रहते हैं। रविवार एवं बुधवार को भैरव की उपासना का दिन माना जाता है। भैरव जयंती भैरव अष्टमी के दिन कुत्ते को मिष्ठान खिलाकर दूध पिलाना चाहिए। भैरव की पूजा में श्री बटुक भैरव अष्टोत्तर शत नामवाली का पाठ करना चाहिए। भैरव की प्रसन्नता के लिए श्री बटुक भैरव मूल मंत्र का पाठ करना शुभ माना गया है। श्री काल भैरव अपने उपासक की दसों दिशाओं से रक्षा करने वाले भगवान माने जाते हैं। काल अष्टमी या काल भैरव जयंती के दिन शिवजी के स्वरूप काल भैरव जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य क्रिया खत्म करके नहा धोने के बाद गंगा जल से शुद्ध हो जाएं। व्रत का संकल्प लेकर पितरों को याद करते हुए उनका श्राद्ध करें। इसके बाद काल भैरव की पूजा करें। आधी रात में धूप, दीपक, काले तिल, उड़द और सरसों के तेल से काल भैरव की पूजा करें और आरती करें। किसी काले कुत्ते को व्रत खत्म करने के बाद मीठी रोटियां खिलाएं। ऐसा करने से भैरव की कृपा आप लोगों के ऊपर सदैव बनी रहेगी। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।